अगर आप एक बार बना लेंगे ता आप हपते में दो तिन बार जरूर बनाएंगे ये खाने में बहुत इस्वातिस्त बनकर त्यार हो जाती है तो ये सुवे साम के चाय के साथ आप बना कर खा सकते हैं तब फ्रेंट्स रिनाई जी फूर चैनल के आप सभी का स्वागत है तब फ्रेंट्स आईए इस नास्ते को बनाना सुरू करते हैं यहाँ पर हम लेंगे एक कच्चे घ्या पहले हम घ्या को साप करेंगे तो इसको हम बीच में कट करेंगे उसके बाद हम इसको इसका छिलका उतार कर पहले तियार करेंगे उसके बाद हम घ्या का सारे बीच निकाल लेंगे कोई भी चाको या चमस से आप आसानी से इसका बीच निकाल सकते हैं अगर बीच निकालने में परिशानी हो तो आप इसको और भी टुकड़े कर सकते हैं इसी तरह छोटे टुकड़े में असानी से बीच निकाल जाते हैं यह दिखिए इसी तरह सारे बीच निकालने के बाद हम इनको उबार लेंगे तो पहले हम बीच निकाल कर इनको त्यार करते हैं तो यहां पर सारे घ्या का बीच निकल चुकी हैं आप देख सकते हैं यह ते पानी हे अच्छे से गरम हो जूँत है अभी हम क्या करेंगी पानी में आधी चमच नमक डालेों जिए हम घया करके इनको गरम पानी के अंदर डाल देंगे डोसे तेन मिन्ट कि त्रों वबाल के और यह 75 को त्युक्त कर दो यह त्यमक मैं अच्छे से सब्ट हो जाते हैं अथ हैं त्केसी अच्छे से बनाख त्यार नहीं होती है थे29 अभी हम पानी में से निकाल लेंगे थंड़ा सब्सक्राइब कर लेते हैं कर लेते हैं यहां पर हम इक द्रम्स गड़ाई में एक बड़ी हम जूइल दालेंगे और तड़के में हम जीरा मेथी सौंप को लोंजी यह सारे चीज में तड़का लगा लेते हैं तो अभी हम बारीकटिवी लहसुन और हारिमिच और अध्रक डालेंगे अधियां पर तड़का विल्कुल तेयार हैं कि अध्या अभी हम लेंगे पारीकटिवी याज अधियाज को भी हम हलका रोश्ट करेंगे अध्यास यहां पर लेंगे कड़ी पत्ता कड़ी पत्ता को भी हम काट कर डालेंगे और यहां पर हमरा तड़क बिल्कुल तैयार है, जिसने हम क्या करेंगे यहाँ पर हमलेंगे एक टमाटर उसको बारे काट कर लेंगे और अच्छे से प्याज के साथ मिक्स करेंगे यहां पर टमाटर के साथ यहां पर लेंगे नमक नमक डालने से टमाटर जल्दी सब्ट हो जाते हैं की आंक वि Hakk के शास हैं पर सारी सुखे मसाले लेंगे लाल मेच पवडर अधी चमच aur भिवदी चमच यहां पर अाधी चमच गरम मसाला यहां पर आप अपने हिसाब से हो ले सकते हैं अगर आपको ज़्यादा मसाला पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं मसाला आप अपने हिसाब से ले सकते हैं कम या ज़्यादा आपको जैसे भी पसंद हो और अच्छे से मिक्स करेंगे और अभी हम मसाले को पकाने के लिए यहां पे लेंगे दो से तिन चमच पानी और अच्छे से मसाले को दो तिन मिन्टे तक पका लेंगे जैसे हम सब्जी के लिए मसाला त्यार करते हैं उसी तरह हम मसाले को त्यार करेंगे तर यहां पर दो तिन मिन्टी हो चुकी है और मसाला बिल्गुल त्यार है अभी हम लेंगे उबले हुए आलो, हमको मैंने मेश करके पहले ही रखा था, त्यार करके, तब ही हम मसाले के साथ अच्छे से आलो को मेक्स करेंगे, और एक दो मिन्टी अच्छे से मसाले के साथ पकालेंगे, और यहां पर हमारे आलो का चटने भी बिल्कुल तयार है, फिल क अगले प्रेसेस में यहां पर हम लेंगे एक बाउल, बाउल में एक छोटी कोटोरी में एक कोटोरी, बेशन लेंगे, बेशन के साथ यहां पर लेंगे, अधी चमच नमक, अधी चोटी चमच हल्दी पाउडर, अधी चोटी चमच लाल मेच पाउडर, अधी चोटी चमच धन करेंगे तो फ्रेंट्स अगर आभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं वीडियो पसंद आते वीडियो को लाइक जरूर करें तो अभी हम अच्छे से बैसान के साथ मसाले को मिक्स करेंगे थोड़ा थोड़ा पाने डाल कर इसका गोल तियार करें एक साथ हम ज्यादा पानी नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका गुल त्यार करेंगे यहां पर हमें गुल को ना ज्यादा पातला करना है ना ज्यादा गाड़ा रखना है इसी तरह गुल होना चाहिए तो अभी हम इसको भी साइड में रखेंगे यहां पर यह जो घ्या हम औबाल कर रखे थे यह भी फंडा हो चुके हैं अभी हम यह आलू का जो स्टापिंग Bei कारकर कर रखे इनको हम अच्छे से गया के अंदर करेंगे इसमें बिलकल घ्यत नहीं होना चाहिए अच्छे से इसको दबा दबा कर फिल करेंगे और इसी तरह बच्चे हुए घ्या में भी हम अच्छे से स्टॉपिंग को फिल करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं यह अच्छे से आलू घ्या के अंदर फिल हो चुकी है अभी हम क्या करेंगे कट लगाएंगे तो यहां पर हम आधी इंच या एक इंच पर कट लगाएंगे और इनको त्यार करके रखेंगे इसी तरह उसके बाद हम क्या करेंगे बैशन में डीप करेंगे और इनको फ्राई करेंगे तो यहां पर मैंने आपको और एक सिग्रेट बात बताऊंगी जो कि यह नास्ता में और भी चार चांद लगा रेती हैं तो यहां पर हमें मैं आपको एक इसमें सिपीस उठाती हूँ और इसी तरह हम बैसन में डीप करेंगे सबसे पहले vonresy मैंने ब्रैड का बुरादा मैंने बृइड का बृटा इसको मिक्सर कैन dip करेंगे तरहीं करें ओर लिए और भी ज्यादा टेस्ट आता हम यह उपर से बिलकुल क्रिशपी और अंदर से बिलकुल सफ्ट बणकर तेयार होती नंकर पमदूब नबह स्धुर्स तो इसी तरह सारे नास्ते को त्यार करेंगे उसके बाद हम फ्राइ करेंगे तो यहां पर हम चलते हैं फ्राइ करने के प्रसेस में यहां पर वैल मैंने पहले गरम हने के लिए रखा था और यहां पर अच्छे से गरम हो चुकी है अभी हम इन नास्ते को फ्राइ करेंगे तो तो यहां पे तीं से चारव सब्सक्राइब हुआ हम और यहां पर एक दो मिन्टी हो और ये फ्राई हाने के लिए तीन से चार मिंटी लगते हैं ये अच्छे से फ्राई हाने के लिए तहीं हाँ पर ये नास्ता फ्राई हो चुके हैं आप देख सकते हैं ये उपर से कितना बढ़ा क्रेश्पी बनकर त्यार हो चुके हैं और कितना बढ़ा कलर आया है इस नास्त कि एक बार बनाएंगे तो आप हफ़्ते में दो बार ज़रूर बनाएंगें यह नास्ता दो इतर है आधे अगर अभी तक चैनल को सब्सक्रीब नहीं किये हैं सब्सक्राइब करें और बेला कंकि के उ fenoter लिए फिर मिलते हैंangs नई वीडियो के सब तक गली वाई झाल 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 झाल